रेडमी के Note 10 Pro Pro Max device के लिए project Pixelage का एक अनदर अपडेट आ चुका है, जिसे मैं वन डे से यूज़ कर रहा हूँ। और मैं आपको बताऊँगा कि इतने गर्मी के टाइम पे इस रोम को यूज़ करने के बाद क्या हीटिंग देखने को मिलता है, परफॉर्मेंस कैसा रहता है, बैटरी कैसा रहता है, आपको यूज़ करना चाहिए नहीं। और आपको पता ही है कि नाम में ही पिक्सल है तो आपको कस्टमाइजेशन ज़्यादा देखने को नहीं मिलती और जितने भी पिक्सल टाइप के रोम होते हैं वो थोड़ा ज़्यादा स्टेबिलिटी के ऊपर फोकस करते हैं। तो क्या वो चीज़ यहाँ पर आपको मिलती है या नहीं, चलिए फाइंड आउट करते हैं। और वीडियो अच्छा लगता है तो यार लाइक और शेयर जरूर करना। ये वॉलपेपर मैंने ऑलरेडी दे रखा है अपने telegram चैनल पे, आप वहाँ से निकाल सकते हो। वॉलपेपर चैनल पे आपको ये मिल जाएगा। फ्लैश लाइट के अंदर आपको परसेंटेज देखने को मिलता है घटाव बढ़ाव करने का, जो कि अच्छी बात है। बाकी सेटिंग के अंदर आते हैं तो यहाँ पे आपको बॉटम पे एक्सेसिबिलिटी देखने को मिल जाता है। यहाँ पे आपको मिलता है अबाउट, जो कि रेडमी का नोट 10 pro में यूज कर रहा हूँ, आप चाहो तो मैक्स में भी डाल सकते हो। ये जो वर्जन है वो है 2.8 का ऑफिशियल अपडेट है, जो कि आप यहाँ पे देख पा रहे हो। माई मेंटेन का नेम मिलता है, फाइव मेगा का सिक्योरिटी पैच है और यहाँ पे आप देख सकते हो कर्नल डिफरेंट है और बिल्ड नंबर भी आप देख पा रहे हो। बैक की ओर आते हैं तो आपको मिलता है यहाँ पे सिस्टम, जहाँ पे वही सारे कस्टमाइजेशन है, जैसे कि मिसलेनियस के अंदर आपको प्ले स्टोर स्पूफ का ऑप्शन मिल जाता है, हाई डेवलपर स्टेटस और इग्नोर विंडोज सिक्योर फ्लैग का ऑप्शन मिलता है, जो कि बहुत सारे लोग इसकी डिमांड करते हैं। अनदर मिसलेनियस के अंदर वही आपको स्क्रीनशॉट का, क्विक टॉर्च का, ओपन कैमरा का, नेविगेशन मोड वगैरह और यहाँ पे प्लेबैक कंट्रोल का ऑप्शन मिल जाता है। सिस्टम डायग्नोसिस है और ये प्रोफाइल यहाँ पे दिया गया है जो कि रियली में काम करता है, जैसे कि मैंने कुछ का ऐड कर रखा है, जो कि आप देखो यहाँ पे अनटू टू वगैरह का है और बाकी अदर चीज़ों का है। तो किस तरीके से क्या रिजल्ट आता है वो मैं आपको यहाँ पे दिखाऊंगा। अनदर बैटरी के अंदर आपको देखने को मिल जाता है चार्जिंग कंट्रोल, जो कि आप यहाँ पे सेट कर सकते हो। ये अच्छी बात है कि ऑप्शन है जो दे दिया गया है, जो कि काम आने वाला है। बाकी डिस्प्ले के अंदर वही सारे सिमिलर से चीज़ें हैं जिसमें कोई भी चेंज नहीं किया गया, जैसे कि आपने लास्ट टाइम देखा था वही सिमिलर से चीज़ें मिलती है। साउंड के प्रोफाइल पे डॉल्बी यहाँ पे दिया गया और डॉल्बी हमारा अपडेटेड है, तो आपको डॉल्बी का आउटपुट जो है अच्छा मिलने वाला है। बट मैं आपको यहाँ पे म्यूजिक सुना भी देता हूँ कैसा क्या रहता है। I hope कि आपको ठीक ठाक आइडिया जो यहाँ पे लग गया होगा। वापस आते हैं अपने सेटिंग के अंदर, तो नोटिफिकेशन के अंदर ज़्यादा कुछ नहीं है, लेकिन हाँ यहाँ पे जो नोटिफिकेशन कूल डाउन का ऑप्शन है वो आपको देखने को मिल जाता है। बाकी वही सारे सिमिलर सी चीज़ें आपको देखने को मिलती है। यहाँ पे आपको गेम स्पेस मिलता है, जो कि ये भी अप टू डेटेड है, लेटेस्ट वाला यहाँ पे यूज किया गया है। साथ साथ यहाँ पे आपको ऐप्स लॉक, ऐप क्लोन वगैरह देखने को मिल जाता है और यहाँ पे जो कि साइड बार है वो आपको देखने को मिलता है एंड्रॉइड फिफ्टीन वाला। रही बात यहाँ पे होम और बाकी अदर एप्लीकेशन की, तो यहाँ पे आपको मी यू आई वाला कैमरा कह सकते हैं कि मिल जाता है, जो कि प्रॉपर काम करता है, जिसमें आपको दिक्कत नहीं आती। कॉल रिकॉर्डिंग के लिए बी सी आर दिया गया है, तो आपको अनाउंसमेंट वाला लफड़ा यहाँ पे नहीं होने वाला है। साथ साथ डॉल्बी तो मैंने आपको शो कर ही दिया है। अब रही बात यहाँ पे परफॉर्मेंस टेस्ट रिजल्ट कैसा निकल के आता है वो देख लेते हैं। और यहाँ पे ऐप्स ओपनिंग एंड क्लोजिंग आप यहाँ पे देख पा रहे हो, ओवरऑल काफ़ी हद तक सही रहता है जिस डिवाइस में हम यूज़ करें उसके हिसाब से।
अब रही बात टेस्ट रिजल्ट, तो यहाँ पे आप देखोगे मैंने फर्स्ट टाइम चेक किया अन टू टू तो ओवरऑल मैं कहूँ ठीक है, बट और भी बेटर हो सकता था। बट जैसे ही कहा कि गर्मी का मौसम है तो भाई थोड़ी बहुत चीज़ें आपको मैनेज करनी पड़ती है। और टेम्परेचर रन टाइम में जो 45 गया, जो कि ज़्यादा नहीं मैं कहूँगा। वहीं पे है जो यहाँ पे आप देखो हमारा स्टैंड बाई बैटरी ड्रॉप जो कि 78 के बाद मॉर्निंग में आता है 77, फुल नाइट में 1% का ड्रॉप है, जहाँ पे एट टेन मिनट का स्टैंड बाई टाइमिंग है और ये मैं कहूँगा काफ़ी अच्छा खासा है स्टैंड बाई टाइमिंग। वहीं पे सी पी टोटल मॉर्निंग के टाइम में मैंने चेक किया है नेक्स्ट डे, तो यहाँ पे 2 लाख मैक्स और मिनिमम एक लाख सड़सठ हज़ार है, काफ़ी सही ग्रीन ग्राफ है। तो भाई फैन बस चालू था और मॉर्निंग का टाइम था, करीब 7-8 बज रहे होंगे, क्योंकि अगर दोपहर में रन करें तो ऐसा रिजल्ट नहीं आएगा। और अगर आप कूलर या एसी यूज करते हो ना तो आपको इससे रिलेटेड दिक्कत नहीं आने वाली, आपको रिजल्ट काफ़ी अच्छा मिलने वाला है। और यहाँ पे एक्चुअली में काफ़ी सही भी है। वहीं पे गेमिंग के अंदर एक्स्ट्रा सेटिंग आपको अनलॉक मिलता है, जैसे एक्सट्रीम, एक्सट्रीम प्लस वगैरह आप सेटिंग कर सकते हो अपने बीजीएमआई के अंदर, जो कि इस डिफॉल्ट नहीं आता बट रोम की तरफ से अनलॉक है। जब फ़ोन हल्का फुल्का वार्म हुआ, जब मैंने चेक किया तो गीकबेंच उतना अच्छा नहीं है, थोड़ा सा कूल डाउन हुआ फिर और अच्छा देखने को मिला। जब नॉर्मली कूल डाउन होता है और मैं प्रोफाइल का यूज करता हूँ बूस्ट करने के लिए, तो यहाँ पे देखो रियली में काफ़ी इंप्रेसिव सा रिजल्ट देखने को मिल जाता है। तो गीकबेंच अच्छा है, सीपीयू टोटल काफ़ी अच्छा है, अनटू थोड़ा सा डाउन है क्योंकि थोड़ा सा फ़ोन वार्म हुआ था, जैसे कि 45 गया उसके हिसाब से। अदरवाइज अगर आप टेम्परेचर को मैनेज रखते हो जैसे कि एसी वगैरह या कूलर वगैरह, तो ये आपको और अच्छा रिजल्ट देगा। तो परफॉर्मेंस के मामले में यहाँ पे मुझे कोई भी शिकायत नहीं हुई। साथ साथ आपका डिवाइस सर्टिफाइड रहता है, बैंकिंग ऐप यूज में दिक्कत नहीं आएगी और यहाँ पे आपका दोनों ये पास रहता है। और यहाँ पे फोटो स्टोरेज भी अनलॉक मिलता है, पिक्सल का डिवाइस है यानी पिक्सल वाला रोम है यहाँ पे, तो आपको ये अनलॉक तो मिलना ही मिलना है। बाकी रही बात चेंज लॉग वगैरह, तो यहाँ पे आप देख सकते हो तो वो चीज़ें इंप्रूवमेंट वगैरह करी गई है। साथ साथ यहाँ पे जो चार्जिंग मोड एक्टिवेट कर दिया गया है आपके रिकवरी के अंदर, यानी आप अपने फ़ोन को रिकवरी मोड में डालते हो तो भी आपका फ़ोन चार्ज लेगा। और थोड़े बहुत इंटरनल इंप्रूवमेंट वगैरह किए गए हैं, डॉल्बी वगैरह यहाँ पे इंप्रूव किया गया है। और ये हमारा डिवाइस चेंज लॉग है। सोर्स चेंज लॉग में बस यहाँ पे आपका सिक्योरिटी पैच वगैरह इंप्रूव किया गया है, लीनियस से कुछ चीज़ें उठाई गई है इंप्रूवमेंट के लिए, और बाकी वही गेम स्पेस वगैरह इंप्रूव किया गया है और वही मिसलेनियस इंटरनली चेंज देखने को मिलता है। तो काफ़ी कम चेंज है क्योंकि भाई रोम के अंदर कस्टमाइजेशन भी काफ़ी कम आते हैं, बट हाँ रोम काफ़ी सही मुझे लगा है, आपको ये पसंद आने वाला है। अगर आप इसका पहला वाला अपडेट यूज कर रखे हो तो आसानी से आप उस पर अपडेट कर सकते हो। अदरवाइज नॉर्मली आपको जो क्या करना है वही wipe flash format and reboot करना है, आपके फ़ोन के अंदर इंस्टॉल हो जाएगा और आप इसका बेनिफिट जो ले पाओगे। तो आप कमेंट करके बताना कि क्या आप इसे ट्राई करना चाहते हो या फिर नहीं, क्योंकि रोम मुझे रियली में काफ़ी सही लगा है, बट डिपेंड करता है आपके ऊपर कि आप हाइपर ओएस के साथ जाओगे या फिर ए ओ एस पी के इस रोम के साथ या फिर कोई और रोम यूज कर रहे हो, वहीं पे आप रुकना पसंद करोगे। ठीक है, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching, bye. Phone के ऑफ होते ही power turn and volume down को लॉन्ग प्रेस करना है, जिससे आपका फ़ोन फास्टबूट लोगो शो कर देगा। अब आपको अपने फ़ोन को पीसी से कनेक्ट करना है, सारे इंपॉर्टेंट फाइलें रिक्वायर्ड जो भी है उसे आपको प्लेटफॉर्म टूल के अंदर मूव कर लेना है और सीएमडी कमांड को ओपन करना है।
सीएमडी कमांड जैसे ही ओपन होता है, आपको या तो पहले ड्राइवर चेक करने के लिए कमांड रन कर देना है या फिर direct T dollar P orange fox installation का जो भी आपका सपोर्टेड कमांड है वो आपको टाइप करना है और अपना T dollar P orange fox का इमेज फाइल को ड्रैग एंड ड्रॉप कर देना है और फ्लैश कर देना है। जो भी रिक्वायर्ड रिकवरी रहेगा वही यूज करना है। उसके बाद कमांड डालना है रिबूट टू रिकवरी का, जिससे आपका फ़ोन रिबूट कर जाएगा रिकवरी के अंदर। और अब रिकवरी से आपको ब्राउज करना है क्या, आपकी सपोर्टेड फाइल को वन बाय वन करके सेलेक्ट करते जाओ, फ्लैश करते जाओ। और मे बी अगर फ्लैशिंग के दौरान कोई भी एरर आता है तो ऐसे में रिबूट टू रिकवरी करो और रोम को फिर से रीफ्लैश कर लो। और रिबूट टू रिकवरी के टाइम पे मे बी आपका है जो टी डॉलर पी या ऑरेंज फॉक्स रिप्लेस होकर डिफरेंट रिकवरी शो कर सकता है। तो वैसे कंडीशन में आप क्या कर सकते हो कि उस रोम को नए रिकवरी के साथ दोबारा रिफ्लैश कर दो। अगर रिफ्लैश प्रॉपर हो चुका है तो आप डायरेक्ट फॉर्मेट करके रिबूट कर लो, आपका जो भी ओएस है वो बूट कर जाएगा विदाउट किसी इशूज के। और ये जो स्टेप मैंने आपको बताया है ये सेम फॉलो कर सकते हो आप अपने हाइपर ओएस को फ्लैश करने के लिए, एओएसपी वाले किसी भी रोम को फ्लैश करने के लिए, सेम चीज़ें यहाँ पे होगी। बस आपको ध्यान रखना है कि जो भी फ्लैश कर रहे हो वो प्रॉपर फ्लैश हो जाए, कोई भी एरर ना आए। आई होप कि आपको समझ में आ गया होगा। मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching, tata, bye bye.